नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। जहां एक तरफ लगातार आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर के लालू प्रसाद यादव विपक्ष को एकजुट करने में लगे हुए हैं, साथ ही वहीं नीतीश कुमार भी विपक्ष को एकजुट करके केंद्र की सत्ता से नरेंद्र मोदी को हटाने के लगातार प्रयास कर रहे हैं। तो वही अब एक बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव आज गोपालगंज के लिए रवाना हो गए हैं। लालू प्रसाद यादव राबड़ी देवी के साथ रथ से रवाना हुए हैं। बता दें कि इस रथ का इस्तेमाल लालू यादव और तेजस्वी यादव ने इस रथ का चुनाव प्रचार में किया था। इसी रथ से आज लालू यादव अपनी पत्नी राबड़ी देवी के साथ 10 सर्कुलर हाउस से निकल गए हैं। जानकारी के अनुसार लालू यादव आज गोपालगंज के सर्किट हाउस में विश्राम करेंगे, वहीं कल वह थावे माता के दर्शन भी करेंगे, जिसके बाद लालू यादव अपने गांव फुलवरिया जाएंगे। बताया जा रहा है कि लालू यादव लंबे समय के साथ अपने क्षेत्र में जा रहे हैं, जहां जाकर वह अपने क्षेत्र के लोगों से मुलाकात करेंगे। गौरतलब हो कि लालू यादव के बेल के खिलाफ सीबीआई ने कोर्ट में अर्जी दायर कर दी है। चारा घोटाले मामले में सीबीआई ने लालू की यादव के जमानत को रद्द करने की याचिका को दायर की थी। वहीं लालू यादव ने इस मामले में कोर्ट में अपनी बात रखी है। लालू यादव ने कहा है कि उनकी सज़ा को निलंबित करने के झारखंड हाईकोर्ट ने आदेश को सिर्फ इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती है कि सीबीआई असंतुष्ट है। लालू यादव ने खराब स्वास्थ्य और बढ़ती उम्र का हवाला देते हुए कहा कि उन्हें हिरासत में रखने का कोई मकसद पूरा नहीं होगा। बताते चले कि पिछले साल 22 अप्रैल को झारखंड हाई कोर्ट ने इस मामले में लालू यादव को जमानत दे दी थी। पूर्व रेल मंत्री को डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए से अधिक के गबन के मामले में रांची की एक विशेष सीबीआई अदालत ने 5 साल जेल की सजा सुनाई और 60 लाख रुपए का जुर्माना लगाया। फिलहाल लालू यादव अपने स्वास्थ्य कारणों से बेल पर हैं। वहीं सीबीआई ने एक बार फिर उनकी जमानत रद्द करने की मांग कर दी है। अब देखना ये काफ़ी महत्वपूर्ण होगा कि लालू यादव का जो सज़ा है, सीबीआई ने उनकी जमानत रद्द को लेकर के जो सीबीआई ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है, उस पर क्या फैसला आता है, लालू यादव अपनी तरफ से कौन सा पक्ष रखते हैं। अगर लालू यादव के विपरीत फैसला आता है तो क्या जो महागठबंधन का कमान है किनके हाथों में जाऊंगा। महागठबंधन का कमान जो है Bihar में नीतीश कुमार संभालेंगे या कांग्रेस संभालेगी, क्या कुछ होता है देखना काफ़ी जो है महत्वपूर्ण हो जाता है। लेकिन आपको बता दें कि जैसे जैसे लोकसभा चुनाव आ रहा है, लालू यादव गोपालगंज गए हैं, साथ ही साथ फुलवरिया भी जाएंगे। उसमें जो है कि अपने लोगों से मुलाकात करेंगे, अपने गांव के लोगों से मुलाकात करने के बाद क्या उनकी रणनीति बनती है वो तो खा ये भी एक महत्वपूर्ण जो है कि बात है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि लालू प्रसाद यादव कोई भी चीज़ बिना मतलब नहीं करते हैं। लालू प्रसाद यादव अगर कहीं जाते हैं तो उसके पीछे भी कोई कारण होता है। लेकिन लालू प्रसाद यादव जो रवाना हुए गोपालगंज के लिए, ये का, काफ़ी जो है महत्वपूर्ण माना जा रहा है। खैर क्या कुछ होगा ये तो आगे की बात है, लेकिन लालू यादव जो गोपालगंज गए हैं इसको लेकर के भी और इंडिया गठबंधन साथ ही साथ सीबीआई के फैसलों को लेकर भी हम अपनी ध्यान जो है पूरी राजनीतिक खबरों पर रख रहे हैं। आपकी नज़र Bharat Live पर होनी चाहिए। जैसे ही कोई ताज़ा अपडेट लालू प्रसाद यादव को लेकर के मेरे सामने आएगा, मैं सबसे पहले आपके समक्ष रखूंगा। तब तक के लिए आप बने रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।